जहीं दोस्तों आपका अपना चनल Free Knowledge 1998 में स्वागत है दोस्तों यदि आप मेरे चनल पर नए हूँ तो मेरे चनल को सब्सक्राइब करें एंड मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुसकबरी है बारती सेना में विकेंसी निकली हुई है दोस्तों जिसमें कोई भी एक्जाम नहीं होना है जिसमें डायर्ट SSB होना है जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना जिसमें कोई भी एक्जाम नहीं होना है और नहीं कोई रिटन टेस्ट होगा और नहीं दोस्तों आपका कोई computer based exam होगा जी हाँ दोस्तों इसमें आपके direct SSB होगा दोस्तों पहले मैं आपको बता दूँ कि यह vacancy all over India के लिए है इसको male और female दोना candidate apply कर सकते हैं चलिए दोस्तों मैं आपको सबसे पहले इसके official notification के और ले चलता हूँ यह है रहा दोस्तों इंडिया नार्मी का official notification जिसमें आप देख सकते हैं दोस्तों इसको only all over India के unmarried male और unmarried female अपलाई कर सकते हैं और दोस्तों इसमें आपका आपकी जो training होना है दोस्तों आपके training होना है training academy चन्नेई तमिल नाडू में इसके training होना है दोस्तों दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि यह जिस पद के लिए इस विकैंसी को निकाला गया है दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि आल ओबर इंडिया के लिए यह विकैंसी निकली हुई है चलिए दोस्तों मैं आगे बात करता हूँ इसकी दोस्तों जैसे कि आप मैंने आपको बताया कि यह विकैंसी अन्मेरिड इमेल और अन्मेरिड फीमेल के लिए निकली हुई है इसको मेरिड लोग अपलाई नहीं कर सकते हैं दोस्तों अब मैं आगे बात करूं इसकी अपलाई मोड की तो यह विकैंसी दोस्तों ऑनलाइन इसक को आप अनलाइन ही अपलाई कर सकते हैं और मैं विकेंसी की बेकेंसी की बात करूं तो दोस्तों इसमें विकेंसी टोटल पोस्ट आई हुए है 189 अब मैं इसके एज लिमिट की बात करूं दोस्तों एज लिमिट की बात करो तो इसको ओनली 2027 एयर के कैनिडेट ही अपलाई कर बहुत ज़रूर दोस्तों education qualification की तो इसमें दोस्तों आपके पास engineering degree का होना पहुत जरूरी है या आपका इंजिनरिंग में we have forth year भी चल रहा है तो वह भी चल सकता है। दोस्तों यह आपका fourth year को apply कर सकते हैं selection process की बात करूँ मैं तो पहले short list होना है उसके बाद SSB एंटर रिविक ले बुलाए जाएगा फिर उसके बाद आपका medical examination होगा important date की बात करूँ तो दोस्तों इसकी start application date है 14 October से start होगा इसका form flip होना और last date इसकी है दोस्तों 12 November को आसा करता हूँ दोस्तों आपको समाज आया हो इसको only वही candidate apply कर सकते हैं जिसके पास दोस्तों engineering degree हो या फिर जिसका engineering for the year running चल रहा हो चले दोस्तों और मैं आपको contribution में दिखाता हूँ दोस्तों मैं male candidate की post की बात करूँ तो इसमें male candidate की total post कών में 75 आप देख सकते हो दोस्तों इसकी total post है main candidate की 175 post है यह only male candidate की है female candidate की post कि मैं बात करूँ तो female candidate की 2 है look only 14 फिमेल केंडियेट की दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बता है है पूरे all over India के लिए यह vacancy है इसको unmarried male और unmarried female इस vacancy को apply कर सकते हैं married लोग इसको apply नहीं कर सकते date की मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ साफ लिखाना है online applications will open on 14 October को इसके site चालू होगी दोस्तों and 12 November को इसके form apply होना बंद हो जाएंगे आसा करता हूँ दोस्तों आपको मेरे video पसंद आई हो तो दोस्तों यदि आपको मेरे video पसंद आई हो तो please मेरे channel को subscribe करें and मेरे video को like करें जाहिन दोस्तों